अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, अब हम डिस्कस करेंगे नेटवर्क मॉडल। नेटवर्क मॉडल्स। नेटवर्क क्या होता है? A network consist of set of nodes linked by arcs or branches. Network क्या है? नोड्स जो होते हैं वो लिंक्ड होते हैं आर्क से, या हम उसको ब्रांचेस कहते हैं, या हम उसको ग्राफिकली ग्राफ की फॉर्म में हो तो उसे कहते हैं एजेस। कैसा नेटवर्क होता है? फ़र्ज़ करें कि हमारे पास वन टू थ्री, ये हमारे पास कोई नेटवर्क है। इसमें जो वन टू और थ्री हैं, ये नोड है, ये भी नोड है, नोड है, ये आर्क है, ये भी आर्क है, ये भी आर्क है। तो a network consist of set set of nodes, set of nodes linked by arcs. तो ये इस ये हमारे नोड्स हैं और ये लिंक्ड हैं आर्क से, तो इसको हम कहते हैं नेटवर्क। इसको हम क्या कहते हैं? नेटवर्क। अब हम नोटेट नोटेशन क्या है इसकी? Notation of describing a network is N A. N A से हम डिनोट करते हैं, where N is set of nodes and A is set of arcs.
उसके बाद है a connected networks, a connected network. A connected network is such that a connected network is such that every two every two distinct nodes are linked by at least one path. ये कोई भी अगर हम दो डिस्टिंक्ट नोड्स लें या वर्टेक्स आप लें तो उसमें कम अज़ कम एक पाथ होना चाहिए, तो उनको, उनको कम से कम एक पाथ होना चाहिए, लिंक्ड होने चाहिए। उसके बाद है ट्री। क्या होता है? ट्री से पहले ऐसा नेटवर्क होता है, फ़र्ज़ करें हमारे पास हमने कोई पाइपलाइन बिछानी है किसी सोसाइटी में, या हमने केबल बिछानी है किसी सोसाइटी में, तो हम किस तरह केबल को बिछाएँ या पाइपलाइंस को बिछाएँ कि हमारी जो कॉस्ट है वो कम से कम आए, हमारी जो कॉस्ट है वो कम से कम आए। तो ऐसी इसी तरह हम मिनिमम मिनिमल स्पैनिंग ट्रीज के ज़रिए ये चीज़ फाइंड करते हैं कि हम किस तरह अगर केबल या पाइपलाइन बिछाएँ तो हमारी जो कॉस्ट है वो कम हो, से कम होगी, या हमारी जो कॉस्ट है कम से कम होगी। उस, उस एल्गोरिदम को हम क्या कहते हैं? Minimal spanning tree. Minimal spanning tree हम फाइंड करते हैं उस नेटवर्क की, और उससे हमें पता चल जाता है कि हम किस तरह केबल अपनी या पाइपलाइन अपनी बिछाएँ तो हमारी जो कॉस्ट होगी वो कम से कम पड़ेगी। किस ज़रिए? Minimal spanning tree. Minimal spanning ट्री। उस नेटवर्क का हम मिनिमल स्पैनिंग ट्री फाइंड करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि हम इस तरह अगर अपनी पाइपलाइन को या केबल को बिछाएँ तो हमारी जो कॉस्ट होगी वो कम से कम पड़ेगी हमें। वो हमारी कॉस्ट जो है वो कम से कम पड़ेगी, या हमारी केबल जो है वो कम से कम यूज़ होगी, या हमारे पाइप जो हैं वो कम से कम यूज़ होंगे। उस किस तरह? मिनिमल स्पैनिंग ट्री के ज़रिए हम उस नेटवर्क की minimal spelling spanning tree find करते हैं। अब इसमें ट्री क्या है? ट्री क्या होता है? A tree is a cycle free connected network. Tree हमारे पास हमारे पास कोई एक कनेक्टेड नेटवर्क है और उसमें साइकिल नहीं होता, और उसमें साइकिल नहीं होता। साइकिल होने का क्या मतलब है कि एक जगह से हम चलें होते हुए डिफरेंट नोड से उसी जगह पे वापस हम पहुंच जाएं तो उसको हम कहते हैं साइकिल। लेकिन ट्री में साइकिल नहीं होता है, वो कनेक्टेड नेटवर्क होता है जिसमें ट्री, जिसमें साइकिल नहीं होता। उसके बाद है स्पैनिंग ट्री। क्या होता है spanning tree? A spanning tree is a tree that link links all the nodes of the network. हम एग्जाम्पल के ज़रिए देखते हैं कि ट्री क्या है हमारा और स्पैनिंग ट्री क्या है हमारा। फ़र्ज़ करें हमारे पास एक नेटवर्क है, ये हमारे पास एक नेटवर्क है।
ट्री क्या है कि एक साइकिल फ्री कनेक्टेड नेटवर्क है। इसमें से अगर हम साइकिल फ्री कर दें, ये ये तो साइकिल है, यहाँ से हम स्टार्ट करें, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे वापस हम यहाँ पे आ जाएंगे तो ये एक साइकिल बन जाएगा। तो हम एक साइकिल फ्री नेटवर्क बनाते हैं। वो नोड्स लिया हमने वन टू थ्री। अब यहाँ कोई साइकिल है नहीं, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे वापस वहाँ नहीं जा सकते, यहाँ से स्टार्ट करेंगे वापस वहाँ नहीं जा सकते, यहाँ से स्टार्ट करेंगे यहाँ आएंगे तो वापस नहीं, किधर जाएंगे, इधर नहीं आ सकते, इधर नहीं आ सकते, कोई साइकिल नहीं बनता। अब एक और हम नेटवर्क लेते हैं, वन टू थ्री फोर। हमने कहा ट्री क्या होता है, एक साइकिल फ्री नेटवर्क होता है मेन नेटवर्क का। अब ये हमारे पास नेटवर्क है, इसका हमने एक साइकिल फ्री सबसेट लिया, one node, two node, three node, और इससे इसमें कोई भी साइकिल नहीं है, कोई भी साइकिल नहीं है, तो इसको हम कहते हैं ट्री। इसमें देखें, इसमें भी कोई साइकिल नहीं है तो ये भी ट्री है, ये भी ट्री है, ये भी ट्री है। लेकिन स्पैनिंग ट्री में क्या फ़र्क है, ये स्पैनिंग ट्री है, बनाते तो हम ट्री हैं, लेकिन अगर सारे के सारे नोड्स हम यूज़ करें, सारे के सारे नोड्स इसके सारे के सारे, फ़र्ज़ करें ये हमारे पास नेटवर्क ए है, ए नेटवर्क के सारे के सारे नोड्स यूज़ करके हम ट्री बनाएं तो उसको हम कहेंगे स्पैनिंग ट्री। अगर एक छोड़ दें, दो छोड़ दें, उसके कम हों, पूरे के पूरे नोड्स ना लें, कुछ नोड्स लेके हम ट्री बनाएं, उसको हम सिर्फ कहते हैं ट्री। लेकिन सारे के सारे नोड्स लेके अगर हम ट्री बनाएं उसको हम कहते हैं स्पैनिंग ट्री, उसको हम कहते हैं स्पैनिंग ट्री। तो ट्री में और स्पैनिंग ट्री में ये फ़र्क है। ट्री क्या होता है, कुछ नोड्स हम लेते हैं और उससे ट्री बनाते हैं। स्पैनिंग ट्री में हम सारे के सारे नोड्स को यूज़ करते हैं और ट्री बनाते हैं। अब हम मिनिमल स्पैनिंग ट्री फाइंड करते हैं। मिनिमल स्पैनिंग ट्री, वो होते सारे के सारे स्पैनिंग ट्री हैं। हम इस एक जो नेटवर्क है इसके बहुत सारे स्पैनिंग ट्री बना सकते हैं। जैसे ये ख़त्म कर दें और तो एक और बन जाएगा, ये कर दें तो और बन जाएगा, ये कर दें तो और बन जाएगा, ये कर देंगे तो और बन जाएगा। चार हम स्पैनिंग ट्री बना सकते हैं इसके। लेकिन अगर हमें कोई वेट दिया गया हो, कोई वेट गिवन हो कि यहाँ से यहाँ आने, यहाँ से यहाँ तक पाइपलाइन बिछाएँ तो इतना ख़र्चा आता है, यहाँ से यहाँ बनाएँ तो इतना पाइप ज़ाया होगा, यहाँ से यहाँ तो इतना पाइप लगेगा, यहाँ से यहाँ तक इतना पाइप लगेगा। तो हम स्पैनिंग ट्री सारे बनाएँ और जिस पे हमारा कम से कम खर्च आए उसको हम कहते हैं minimal spanning tree, minimal spanning tree. अब हमारे पास एक नेटवर्क है, one two three four five six, six node हैं उस नेटवर्क के। जी, वन से टू भी कनेक्ट है, वन से फाइव भी कनेक्ट है, वन से थ्री भी कनेक्ट है, वन से फोर भी कनेक्ट है, इसी तरह फोर से टू कनेक्ट है, थ्री कनेक्ट है, फाइव कनेक्ट है, सिक्स कनेक्ट है। अब फ़र्ज़ करें ये हमारा एक सोसाइटी है, तो इसमें हमने पाइपलाइन बिछानी है या हमने केबल बिछानी है। यहाँ से अगर हम यहाँ तक केबल बिछाएँ तो वो वन मीटर है या वन फुट लगती है या हंड्रेड फुट लगती है, वो स्केल जो आप चाहें। यहाँ से यहाँ तक जो केबल है वो नाइन है, नाइन फुट यूज़ होती है या नाइन मीटर यूज़ होती है। यहाँ से यहाँ तक टू से फोर तक जो यूज़ होती है वो फोर मीटर यूज़ होती है। वन से फोर तक सेवन यूज़ होती है, फोर से थ्री फाइव यूज़ होती है, फोर से फाइव एट यूज़ होती है, थ्री से सिक्स टेन यूज़ होती है, फोर से सिक्स थ्री यूज़ होती है, टू से फाइव थ्री यूज़ होती है। फ़र्ज़ करें ये हमारी केबल का यूज़ है, फुट में, स्क्वायर में, जो भी आप लें।
एक नेटवर्क है यहाँ से one two three four five six six node है हमारे पास और और बाकी क्या है, एजेस हैं या आर्क्स हैं। और हमें कहा गया है कि वन से टू तक इतना कॉस्ट है, वन से नाइन फाइव तक इतनी है, वन से थ्री तक इतनी है, वन से फोर तक इतनी है, फोर से फाइव तक इतनी है, फोर से सिक्स तक इतनी है, फोर से थ्री तक इतनी है। इसी तरह ये सारे हमें गिवन है और हमने इसका मिनिमल स्पैनिंग ट्री फाइंड करना है। हमने ऐसा एक ट्री फाइंड करना है या ऐसा एक सोल्यूशन निकालना है जो हमारी कॉस्ट है वो कम से कम हो, जैसे कि हमारा पाइप जो है वो कम से कम यूज़ हो, या हम, हम केबल बिछा रहे हैं तो हमारी केबल कम से कम यूज़ हो। हम ये सारे नोड्स तक अपने जो नेटवर्क है वो पूरा करें, अपनी जो केबल है वो बिछाएं, लेकिन जो हमारा ख़र्चा है वो कम से कम आए, कम से कम है। किस रूट को हम फॉलो करें, तो जो किस तरीके को, जिस पैटर्न को हम फॉलो करें तो हमारा जो केबल है वो कम से कम यूज़ होगी या हमारा जो पाइप है वो कम से कम यूज़ होगा। अब हम इसका मिनिमल स्पैनिंग ट्री फाइंड करते हैं। मिनिमल स्पैनिंग ट्री फाइंड करने के लिए हम प्रिम्स एल्गोरिदम यूज़ करते हैं। प्रिम्स एल्गोरिदम यूज़ करते हैं और उसके ज़रिए हम मिनिमल स्पैनिंग ट्री फाइंड करते हैं। जी, Prim's algorithm, Prim's algorithm use करते हैं और हम इसका मिनिमल स्पैनिंग ट्री फाइंड करते हैं। प्रिम्स एल्गोरिदम क्या है? किसी एक नोड से स्टार्ट करें, किसी एक नोड से स्टार्ट कर दें। फ़र्ज़ करें मैं फर्स्ट नोड से स्टार्ट करता हूँ और मैं देखता हूँ कि इसके साथ कितने नोड्स अटैच हैं, इसके साथ कितने नोड्स अटैच हैं। इसके साथ टू अटैच है, इसके साथ फाइव अटैच है, इसके साथ थ्री अटैच है, इसके साथ फोर अटैच है। चार नोड्स इसके साथ अटैच हैं। और कॉस्ट किसकी कम है? कॉस्ट किसकी कम है? जब वन टू के साथ अटैच है उसकी वन है, वन फाइव के साथ अटैच है उसकी नाइन है, वन थ्री के साथ अटैच है उसकी फाइव है, वन सेवन फोर के साथ अटैच है उसकी सेवन है। तो जिसकी कम कॉस्ट है उसके साथ हम इसको अटैच करते हैं। किसके साथ कम कॉस्ट है? टू के साथ, तो हम टू के साथ इसको अटैच कर देते हैं। उसके बाद हम अब हम इन दोनों को देखेंगे कि इन दोनों के साथ कौन-कौन से अटैच हैं और किसकी कम कॉस्ट है। अब इसके साथ तो नाइन है, फाइव है, सेवन है। इसके साथ अटैच हमने कर दिया, ये हमारा क्लियर हो गया। अब जो रिमेनिंग है वो फाइव इसके साथ अटैच है, थ्री इसके साथ अटैच है, फोर इसके साथ अटैच है, तो क्या है सेवन, फाइव और नाइन, सेवन, फाइव और नाइन है। टू किसके साथ अटैच है, फाइव के साथ अटैच है, टू फोर के साथ अटैच है, टू थ्री के साथ अटैच है। तो इसकी और इसकी दोनों में देखना है हमने कि किस कॉस्ट के साथ वो किसी और नोड्स के साथ अटैच हैं। अब देखें ये थ्री है, इसके साथ अटैच थ्री है, कॉस्ट आती है, इसके साथ, इसके साथ फोर आती है, इसके साथ सिक्स आती है, इसके साथ फाइव आती है। तो हम कौन सा लेंगे, फाइव। हम कौन सा लेंगे, फाइव। फाइव में कॉस्ट हमारी क्या है, कम है, तो हमने थ्री कर दिया, ये भी है। अब हमारे पास जो रिमेनिंग नोड हैं वो तीन हैं। अब हमने इन तीनों जो हमने लिए हैं, इन तीनों को हमने देखना है कि, कि कौन सी कम कॉस्ट के साथ दूसरे के साथ अटैच हो रहा है, कौन सी कम कॉस्ट के साथ दूसरे के साथ अटैच हो रहा है। <clears throat> अब ये सेवन है, ये फाइव है और ये नाइन है। हमने साइकिल भी नहीं बनने देना, टू के साथ फोर है। अब वन फोर के साथ अटैच होगा तो सेवन कास्ट आएगी, वन फाइव के थ्री के साथ अटैच होगा तो फाइव आएगी, टू उधर अटैच हो गया, टू थ्री के साथ अटैच होगा तो सिक्स आएगी, टू फोर के साथ अटैच होगा तो फोर आएगी। तो फोर सबसे कम है। फोर के साथ अगर हम टू को अटैच करें तो ये सबसे कम कॉस्ट है, ये भी हमारी होगी। अब हमने देखना है, अब हमने इन चारों को देखना है कि किसकी कम कॉस्ट होगी, किसके साथ अटैच होगा और किसकी कम कॉस्ट होगी। अब देखें वन को देखें तो फोर के साथ अटैच करेंगे तो ये साइकिल बन जाएगा, साइकिल हमने नहीं बनाना। थ्री के साथ अटैच करेंगे थ्री फाइव खर्चा आता है। अगर हम वन से फाइव पे जाएं तो नाइन आता है, टू से थ्री पे आएँ तो सिक्स आता है, और फोर से सिक्स पे जाएं तो थ्री आता है। ये कम है। फोर फाइव सेवन फाइव सिक्स और ये थ्री है, तो हम कौन सा लेंगे, थ्री वाला, फोर टू सिक्स। ये भी क्लियर हो गया। अब हमारा एक नोड है थ्री, अब हमारा एक रोड नोड रह गया है थ्री। अब हमने इन पांचों को देखना है कि वो थ्री के साथ कौन-कौन थ्री के साथ कनेक्ट है और किसकी कॉस्ट कम है। अब वन थ्री के साथ कनेक्ट है तो इसकी कॉस्ट फाइव है, टू थ्री के साथ कनेक्ट है उसकी सिक्स है, सिक्स थ्री के साथ कनेक्ट है उसकी टेन है, फोर थ्री के साथ कनेक्ट है उसकी फाइव है। अब टू की टू थ्री सिक्स है, ये टेन है, ये फाइव फाइव, तो इसमें से कोई भी हम ले सकते हैं, चाहे हम वन और थ्री को कनेक्ट कर दें या फोर और फाइव थ्री को कनेक्ट कर दें, क्योंकि इनके जो कॉस्ट है वो सेम है। तो हम फोर से थ्री पे आ जाते हैं। अब देखें, हमने कहा था कि minimal spanning tree, minimal spanning tree का क्या मतलब है? जो हमारी कॉस्ट है वो सबसे कम है। तो स्पैनिंग ट्री क्या होता है? सारे के सारे नोड्स हमने नेटवर्क, उस नेटवर्क के यूज़ किए, तो एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, छः के छः नोड्स हमने यूज़ किए। अब हम अपनी कॉस्ट देखते हैं। कॉस्ट क्या है? वन से टू वन है, प्लस टू से फोर फोर है, प्लस फोर से थ्री फाइव है, प्लस थ्री से सिक्स थ्री है, प्लस टू से फाइव थ्री है। तो क्या हो जाएगी? फाइव टेन सिक्सटीन। इसको आप सोलह मीटर कह लें, इसको आप सोल सिक्स सिक्सटीन हंड्रेड मीटर कह लें, जो भी आप कह लें, तो ये आपका मिनिमल स्पैनिंग ट्री है। मिनिमल स्पैनिंग ट्री का क्या मतलब है कि ये सबसे कम कॉस्ट वाला आपका स्पैनिंग ट्री है, सबसे कम कॉस्ट वाला आपका स्पैनिंग ट्री है। इसको हमने प्रेमल प्रिम्स एल्गोरिदम से फाइंड किया है। मिनिमल स्पैनिंग ट्री, ट्री क्या होता है वो भी हमने पढ़ा, स्पैनिंग ट्री क्या होता है वो भी हमने पढ़ा। तो हमें चाहिए मिनिमल स्पैनिंग ट्री, तो वो हमने प्रिम्स एल्गोरिदम से एक ट्री फाइंड किया, स्पैनिंग ट्री फाइंड किया, और उस स्पैनिंग ट्री जो होगा वो होगा मिनिमल स्पैनिंग ट्री। ये सबसे कम कॉस्ट ये है। अगर हम वन से टू को अटैच करें और टू से फाइव और टू से फोर और फोर से थ्री और फोर से सिक्स, अगर इस तरह हम अपनी केबल बिछाएं तो जो हमारी केबल की कॉस्ट है वो कम से कम पड़ेगी, वो कॉस्ट जो है वो कम से कम पड़ेगी। अगर इससे कोई और तरीका अगर हम अपनाएंगे, फ़र्ज़ करें हम इधर से इधर जाते हैं या इधर से इधर जाते हैं या इधर से इधर देते हैं वायर या केबल, तो वो ख़र्चा ज़्यादा पड़ेगा, वो ख़र्चा ज़्यादा पड़ेगा। तो ये मिनिमल स्पैनिंग ट्री है, इसके ज़रिए जो हमारे कॉस्ट है वो सबसे कम है। तो इसी तरह हम केबल बिछाएं या पाइपलाइन बिछाएं तो ये हमारा एक एल्गोरिदम है जो हमें कम से कम कॉस्ट, जो हमारी कॉस्ट को कम करता है, जो हमारी कॉस्ट को कम कर देता है, इसको हम कहते हैं मिनिमल स्पैनिंग ट्री। और मिनिमल स्पैनिंग ट्री हम कैसे फाइंड करते हैं? प्रिम्स एल्गोरिदम से। Okay, thanks.